Welcome students, आज हम लोग पढ़ेंगे articles, इंग्लिश में articles आप लोग सब भी जानते हैं कि या तो a होता है या n होता है या the का use किया जाता है या d का use किया जाता है लेकिन article पढ़ने से पहले हम इस word के बारी में भी जान लेते हैं कि जब ये article as a noun use किया जाता है आप लोगों ने बहुत सारी जगे newspaper में भी article शब्द सुना होगा और आपके question paper में भी आता है write an article on pollution on save water तो वहाँ पर article का मतलब क्या होता है तो जब article word noun के रूप में आता है तो उसका हिंदी में एक meaning होता है अनुच्छेद जैसे कि आप constitution या समविधान में के इस अनुच्छेद में ये बात कही गई है तो वह अनुच्छेद वहाँ पर article फिर कोई भी लेक या निबंध जैसे कि आपके question paper में लिखा रहता है write an article क के लिए भी article का use किया जाता है a piece of writing on a particular subject article याने लेक किसी भी विशेश particular किसी खास subject पर यदि कुछ लेक लिखा जाए तो वो क्या कहलाएगा article ये लेक newspaper में भी हो सकता है magazine में भी हो सकता है on internet याने आप internet पर भी कोई लेक पढ़ते हैं या magazine में पढ़ते हैं या newspaper में पढ़ ये उस लेक को क्या कहा जाएगा उसको article कहा जाएगा तो ये तब हुआ कि article का शाब्दिक अर्थ जब ये as a noun use होता है तब क्या होता है अब जो article हम लोग पढ़ने जा रहें English grammar में articles क्या होते हैं हम लोग ये समझने जा रहें तो जो ये articles होते हैं ये जो English में part of speech है याने noun है कि pronoun है adjective है कि adverb है तो इन सब में जो determiners हैं इसके अंतरगत articles आते हैं articles are small words that often used at the beginning of a noun phrase किसी भी noun के पहले या noun phrase के पहले articles आते हैं और बहुत ही small word होते हैं आप लोग जानती है a या an या the इतने चोटे से words होते हैं जो कि किसी भी noun phrase के पहले आते हैं लेकिन यह होते हैं चोटे तो होते हैं small words लेकिन यह बहुत ही important होते हैं articles are used with nouns article को noun के पहले use किया जाता है but not all nouns are used with articles यह important है कि सारी noun के पहले article नहीं आते हैं अब इसी बात को समझने के लिए हम लोग article को पढ़ रहे हैं कि किन nouns के पहले या किन condition में कौन सा article आता है कौन सा article का मतलब article जादा होते हैं तो जो article के type हैं indefinite article and definite article indefinite word भी आप लोगों के लिए नया नहीं है जब आप लोगों को मैंने tense पढ़ाया था तो present indefinite, past indefinite तो indefinite word का आपको meaning समझाया था लेकिन यहाँ पर हम indefinite जब article को पढ़ेंगे एक बार फिर से indefinite क्या होता है उसको समझ लेंगे तो जो indefinite article होते हैं वो होते हैं A या N और जो definite article में use होता है वो होता है दी या द कब T.H.E. को दी प्रनाउंस करते हैं यह भी हम जब definite article को समझेंगे तब इस बात को भी सीखेंगे तो अब हम लोग पढ़ेंगे indefinite article A या N याने कब हम A का use करेंगे और कब N का use करेंगे जल्दी से आप यह बहुत ही important information है इसका एक screenshot ले ले इसके आगे हम लोग the indefinite article को कैसे use किया जाता है यह सीखेंगे और अब हम पढ़ते हैं indefinite article A या N का बहुत ही important use that is sound के आधार पर कैसे यह हम लोग सबी जानते हैं कि English language में 26 letters होते हैं जिसमें से कि 5 A E I O U यह स्वर याने vowel कहलाते हैं और जो 21 letters बचते हैं वो consonant कहलाते हैं एक general rule या एक बहुत ही जाना पहचाना रूल आप लोग को junior level की classes में बताया जाता है कि यदि कोई word vowel से शुरू होता है याने स्वर से शुरू होता है A E I O U उसके शुरू में आते हैं तो वहां पर N लगाना है और बाकी सब के साथ में A लगाना है लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता है कैसे A word beginning with consonant यदि कोई word consonant sound से शुरू हो रहा है अभी हम sound के base पर पढ़ रहे हैं तो वहां पर A का use किया जाएगा a boy, a child, a student consonant भी है और इनकी जो sound है वो भी consonant जैसी ही है अब यदि कोई word with a vowel giving sound of a consonant एक ऐसा word जो की vowel याने vowel से शुरू हो रहा है और उसकी sound कैसी है? consonant जैसी है ये बहुत ही important rule है जहां पर की कभी-कभी गड़बड़ी हो जाती है तो इसमें यदि कोई word है जो की swear याने vowel याने vowel से शुरू हो रहा है लेकिन उसकी जो sound है वो consonant जैसी है तो वहां पर हमको an नहीं लगाना है और a का use करना है कैसे? a one-eyed man वन ओ से शुरू हुआ लेकिन जो इसकी sound है वो कैसी है? वा डव्यू जैसी है तो यहां पर a का use हुआ university student यूनिवर्सिटी यू से शुरू हो रहा है वावल है लेकिन जो sound है वो या है वो एक consonant की sound है again a unique book आपने देखा यू है जट से n लगा दिया लेकिन ऐसा नहीं कर रहा है क्योंकि जो इसका pronunciation है जो इसकी sound है इस word की इसकी sound है वो कैसी है? consonant जैसी है तो यहां पर a आएगा a universal problem a universal या sound है जो की consonant की है that's why यहां पर a का use किया जाएगा a uniform a uniform फिर से या sound है जबकि जो यह word है वो एक वावल से शुरू हो रहा है लेकिन इसकी जो sound है वो consonant है that's why यहां पर n का use ना करके a का use किया गया है अब आप इसको जल्दी से note करें फिर sound के आधार पर आगे indefinite article को कैसे use करते हैं वो हम जानेंगे थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं sound के आधार पर indefinite article a या n का use कब कब होता है इफ दो वर्ड बिगन विद वाउल साउंड एक वर्ड जो या तो वाउल साउंड से शुरू हो या फिर वो वाउल से याने स्वर से ही शुरू हो जाए तो an का use होगा कैसे an apple, an elephant, an inkpot, an orange, an umbrella ये सारे के सारे जो वर्ड हैं ये इनकी sound भी वाउल जैसी है और इनका जो बिगनिंग है वो भी एक वाउल से याने स्वर से हो रही है जैसे यहाँ elephant है, inkpot है, orange है, umbrella है इसके बाद बहुत सारे words ऐसे भी होते हैं जो की consonant से तो शुरू होते हैं लेकिन वहाँ पर ये h mute होता है याने इसको pronounce नहीं किया जाता है और यहाँ पर h silent है और जो ये o है इसको pronounce किया जा रहा है और o को कैसे pronounce किया जा रहा है एक वाउल की तरह pronounce किया जा रहा है तो इसके पहले n यूज होगा an honorable person honorable में भी यहाँ पर h mute हो गया है o की sound है जो की स्वर जैसी है वाउल जैसी है that's why यहाँ पर n यूज होगा an honest man same h silent है h mute है और जो second letter है o उससे उसका pronunciation हो रहा है तो यहाँ पर n का use होगा with a consonant pronounced with the sound of vowel एक consonant जो word है वो उसको vowel की sound की तरह pronounce किया जा रहा है यानि उसमें से एक स्वर की आवाज आ रही है खासकर कब abbreviations के साथ में जो short forms होती है कैसे an llb student llb तो यह l कैसा हो रहा है ऐसा l जो आपकी sound है वो कैसी आ रही है e पहले आ रहा है यहाँ पर इसलिए क्या हुआ n लगा n m p तो m p को कैसे बोला जा रहा है इस तरह का बोला जा रहा है m तो यहाँ पर क्या हुआ a sound है इसके कारण इसमे n लगा s p same यह s को कैसे pronounce के ज़र है s इस तरह से तो इसके पहले भी n का use हुआ n f i r f i r f को कैसे f को जो pronunciation है वो भी इस तरीके का है तो यहाँ पर यह एक vowel sound है इसलिए वो f i r के पहले n है and x ray x ray x ray को भी जब pronounce किया जा रहा है तो कैसे कर रहा है e k s x ray यह हमारी ऐसी sound निकल रही है जो की vowel की है तो यहाँ पर n लगेगा लेकिन एक बात important है यदि abbreviation full form में हो याने जो short form नहीं हो तो वहाँ पर a का use होगा कैसे mp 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 में a की sound है तो हमने यह n लगाया लेकिन जब mp के full form होगी member of parliament तो फिर जो m है उसकी sound तो ma m ही आ रही है तो यहाँ पर फिर a का use होगा ना की n का होगा तो यह बहुत important use है कि यदि abbreviated form में वो word है और उससे vowel sound आ रही है तो हम वहाँ n लगाएंगे लेकिन यदि उसकी full form है तो हमको यह check करना पड़ेगा कि full form में vowel sound है की नहीं तब ही हम वहाँ पर a या n का use करेंगे जल्दी से आप इसको note करें फिर इसके आगे बढ़ते हैं और अब हम आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा topic और पढ़ लेते हैं position of article कि article की position कहा हो अभी हमने पढ़ा कि जो article है वो noun के पहले या noun phrase के पहले आते हैं लेकिन exact position क्या होती है और किस तरीके से article का use होता है यहाँ पर देखते हैं usually an noun से पहले आते हैं अक्सर जो indefinite article an है यह noun के पहले आते हैं जैसे की abog, an enemy और भी जो हम example अभी तक देख चुके हैं the choice of an, the choice of a और an does not always depend on the initial sound of the head noun लेकिन हमेशा कि आप a लगाएं या n लगाएं यह इस बात पर depend नहीं करता कि वो किस noun के लिए use हुए हैं कैसे? it depends on the initial sound of what follows it immediately यह इस बात पर depend करेगा कि आप a लगाएं या n लगाएं कि इन के पहले, उस noun के पहले यदि कोई adjective है तो उसकी sound क्या है? कैसे? देखते हैं मान लिजए एक जगे है a man ठीक है, man consonant है, जो ma sound है वो भी consonant है हमने a लगाएं लेकिन अब आया an old man तो क्या हुआ? अब man तो consonant से लेकिन अब जो use होगा वो इस noun के पहले जो ये adjective आया है इस adjective का जो पहला letter है, उसकी sound कैसी है? इस पर depend होगा a या an का use तो यहाँ पर क्या हुआ? अब an का use हो गया, same a happy family, family है happy, h, consonant sound, a आया लेकिन a family तो यही है, लेकिन अब आगया honest, h, mute है, silent है और जो o है, वो vowel है, that's why यहाँ पर अब an का use हो गया an animal, animal a, तो यहाँ पर an का use किया, लेकिन अब आया a wild animal हम यह सोच के कि animal के पहले तो हमेशा an ही आएगा, नहीं, animal के पहले it depends on the initial sound of what follows it, याने इसके पहले जो word आ रहा है उसकी initial sound, उसके जो first letter की sound है, उस पर depend करता है कि यहाँ पर कौन सा article आएगा, a आएगा या n आएगा this is an 18 player team, अब 18, e और जो उसका sound है, वो भी vowel जैसी है तो यहाँ पर n आ गया, 18 player team, याने यह 18 जो players है, उनकी team है he is an 80 year old man, 80 again, n लगा, क्योंकि जो इसकी sound है, वो कैसी है लेकिन, this is a 5 year old boy, अब आपने सोचा कि यहाँ 18 है, 80 है और यहाँ 5 आ गया, तो यहाँ पर भी n लगा दे, लेकिन 5 की sound कैसी है consonant जैसी है, इसलिए यहाँ पर a का use होगा, याने जो article की position है वो कहाँ पर होगी, वो noun है, यदि noun के पहले कोई adjective है तो article, पहले article, फिर adjective, फिर noun यह position होगी, ऐसा नहीं है, कि पहले old and man, ऐसा नहीं हो सकता happy or family, ऐसा नहीं होगा position का मतलब है, कि यदि उस noun के पहले कोई adjective है तो जो article है, वो पहले article, फिर adjective, देन noun यह उसकी position रहेगी अब यदि पहले adverb आजए, फिर adjective आए, फिर noun आए तब article का use कहाँ होगा, यह हम लोग अब आगे देखते है आप जल्दी से इसको note कर लें position of article को थोड़ा सा और देखते है यदि noun के पहले कोई adjective है, उसके पहले कोई adverb है तो ए या एन कहाँ आएगा? ए या एन पहले आएगा, फिर adverb आएगा, फिर adjective आएगा, देन noun ऐसा नहीं हो सकता कि पहले adverb, फिर adjective, देन noun article उसके बाद में noun कैसे? a very good book book है noun, good है adjective, very है adverb अब जो article की position है वो कहाँ पर है? noun, adjective, adverb के पहले ऐसा नहीं हो सकता कि ये a अब भी noun के पहले ही जाए इन extremely beautiful आया जो ये a है, वो इस noun के लिए आया है लेकिन इसकी position क्या है? पहले article, देन adverb, देन adjective और उसके बाद में noun and extremely beautiful girl and जो ये initial एक वो sound वाला रूल की जो initial जो इसके ठीक बाद जो word आ रहा है उसकी initial sound क्या है? उसकी initial sound एक वाल जैसी है जबकि यहाँ पर consonant जैसी है पहले adverb, article, adverb, adjective, then noun when we talk of a thing or a person that is indefinite or mentioned for the first time जब किसी भी व्यक्ती के बारे में, first time में चर्चा की जाती, पहली बार उसको बोला जाता है या फिर वो indefinite एन एक general sense में बोला जाता है जिसे once upon a time there was a loin एक बार की बात है, एक loin था तो क्या है? जो a loin है, वो क्या है? indefinite, कोई किसी particular के बारे में बात नहीं की जा रही है उसको और पहली बार वो उस जो story में या उस जो हम जो बोल रहे हैं या लिख रहे हैं उसमें उसको use किया जा रहा है, introduce किया जा रहा है उस noun को तब वहाँ पर a या n का use होगा ये बहुत ही important use है, अकसर हम use करते हैं लेकिन हमें ये पता नहीं होता कि यहाँ पर a और n का use क्यों किया गया, तो a और n, a अत्वा n का use every के sense में भी होता है, one के sense में भी होता है, any के sense में भी होता है some या same के अर्थ में किया जाता है, sentence common है लेकिन आप किस क्या इसमें a का लगने से या n का लगने से उसका अर्थ क्या बन रहा है यह समझ नहीं पाते हैं, कैसे, I need a book, यह तो common बात है, I need a book, I means one book, I need one book, A का मतलब वहाँ पर one, and old man had four sons, again जो N है, N यहाँ पर क्या sense दे रहा है, one का sense दे रहा है, he earns only 50 rupees a day, वो एक दिन, हर दिन, यहाँ पर R day का मतलब every day, वो हर दिन, प्रते एक दिन, 50 rupees earn करता है, कमाता है, यहाँ पर जो यह, A का use कि sense में किया जा रहा है, every के sense में किया जा रहा है, the train runs at 150 kilometers an hour, यहाँ पर N का use every, यहाँ पर जो एक सो पचास किलो मेटर प्रती घंटा, every hour, यहाँ पर जो N का use है, वो every के sense में, the birds of a feather flock together, अब यहाँ पर, जो आ का use है, वो ना तो one के sense में, ना every के sense में, यहाँ पर जो आ का use है, वो same, the birds of a feather, आ मिन सेम, ऐसी जो birds जिनके की punk समान होते हैं, वो एक साथ flock रहती हैं, खटी रहती हैं, तो यह क्या हुआ, the birds of a feather flock together, यहाँ पर O का मतलब एक punk नहीं है, कि बहुत सारी चड़िया जिनका एक punk, यहाँ पर O का मतलब है same, यहाँ पर A या N का use के sense में हुआ है, same के sense में हुआ है, तो हम यह use करना तो जानते हैं, लेकिन यह पता नहीं चलता कि यहाँ पर इस O का meaning क्या आ रहा है, यह इस N का meaning क्या आ रहा है, तो हमको यह भी याद रखना है, कि O का मतलब one ही नहीं होता, वो every, any, one, some, same, इतने meaning दे सकता है, इसके आगे हम लोग any का कैसे meaning देता है, कभी उसके जाता है, यह पढ़ेंगे, आप इसको note कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, A या N, याने indefinite article का हमने पढ़ा, कि one के sense में, वो meaning देते हैं, some के sense में देते हैं, same के sense में देते हैं, और any के sense में देते हैं, कैसे देते हैं, जब noun पूरे class को represent करे, याने जब वो noun अपने किसी quality में, उस पूरी class को, याने उस पूरे sum को represent करे, तो वहाँ पर indefinite article का use होता है, कि sense में, any के sense में, कैसे, a cow is a useful animal, तो जो a है, इसका मतलब यह नहीं कि a की cow useful है, a cow means any, कोई भी, जो उनसकी पूरी cow की community है, पूरी class है, जितनी भी गाये हैं, वो क्या है, कोई भी उनमें से हो, वो useful animal है, a rose is a beautiful flower, एक गुलाबनी, any, कोई भी, रोज को ले लें, सभी बहुत beautiful होते हैं, तो यहाँ पर, जब एक noun, पूरी अपनी community को represent करें, कि एक जो noun है, उसमें जो quality है, वो उस पूरी community में है, तो वहाँ पर जो indefinite article है, वो any के sense में use होता है, एक और बहुत interesting use है, जब व्यक्ति stranger हो, या हमें उसके बारे में, उसके surname के अलावा कोई जादा ना पता हो, जैसे कभी आपके घर कोई आता है, आपने दरवाजा खोला, और उसने बताया कि मैं यह हूँ, आप केवल उसके surname के अलावा कुछ नहीं जानते, तो आप क्या अपने फादर से बोलते हैं, कि कोई Mr. Sharma आये हैं, या कोई Mr. Paul आये हैं, तो जो कोई है, that is someone, someone के sense में, जो indefinite article का use होगा, A Mr. Sharma came in the evening, A Mr. Sharma, एक Mr. Sharma याने कोई Mr. Sharma, याने हम उनके surname के अलावा, वो stranger हैं, और इसके अलावा कुछ नहीं जानते, तो वहाँ पर क्या होगा, indefinite article का use किया जाएगा, A Mr. Sharma came in the evening, A Mr. Paul is waiting for you, आप बाहर हैं, आपको कोई बताता है कि A Mr. Paul is waiting for you, तो A का मतलब है someone, कोई Mr. Paul, क्योंकि वो a stranger हैं, बताने वाला कुछ जादा जानता नहीं है, that's why यहाँ पर A का use किया गया, इसके बाद में, to make a common noun of a proper noun, to express quality, to generalize the proper noun, बहुत ही important और advanced use है, एक common noun, noun के बारे में मैंने एक noun पर भी वीडियो बनाया था, तो बहुत detail में noun के प्रकार को समझाया था, और आपको यह भी बोला था कि बार-बार यह word आएंगे, तो आप इनको बहुत अच्छे से समझे, to make a common noun of a proper noun, proper noun याने किसी का भी नाम, जब हम उस proper noun को एक common noun में convert करें, कैसे यह बतलाने के लिए, कि उसकी कोई quality, वो जो नाम है, वो अपने नाम के कारण नहीं, वो अपने गुण के कारण जाना जा रहा है, उस समय पर क्या किया जाएगा, उसमें indefinite article का use, जैसे, he is a newton, a newton वो तो एक newton है, तो यहाँ पर newton तो एक ही था, लेकिन a newton का मतलब है, कि उसमें qualities है, जुसकी quality है, as able as newton, याने उसकी जो quality है, वो newton की quality से mail खाती है, याने उसमें वही qualities है, तो उसकी qualities को express करने के लिए, a का use किया गया, indefinite article का use किया गया, she is an Einstein, हम लोग सभी जानते हैं कि Einstein was very intelligent, जब class में कोई भी बहुत intelligent होता है, तो क्या बोलते है, she is, yeah he is an Einstein, Einstein का मतलब यहाँ पर क्या है, यह proper noun को common noun में convert कर दिया, याने common noun में उसकी quality को express करने के लिए, as intelligent, वो Einstein की तरह intelligent है, that's why यहाँ पर क्या है, इसके पहले एक indefinite article का use किया गया, He is a Vikramadity, हम लोग सभी जानते हैं कि Vikramadity बहुत न्यायप्री है था, तो जब कोई बहुत ही ज़्यादा न्यायप्री होता है, ऐसी बहुत सारे बाते होती हैं, हम लोग उसको उसके गुण के कारण उसको वो नाम दे देते हैं, और उसके पहले indefinite article या तो A या N का use किया जाता है, समान, same के sense में, अभी मैंने बताया था, any के sense में, some के sense में, one के sense में, और समान, he thinks he is a Kishore Kumar, जब कोई गाना गाता है, या उसमें कोई mimicry करता है, या कुछ भी quality हो, कोई कवीता लिखता है, तो वो क्या है, उसके समान, याने same के अर्थ में, one alike, he thinks, वो ऐसे सोचता है, he is a Kishore Kumar, a Kishore Kumar का मतलब है, कि जो Kishore Kumar है, वो singer है, तो वो सोचता है, कि वो अलाईक, याने, उसके जैसा है, Kishore Kumar के जैसा है, एक Kishore Kumar है, वे एक Kishore Kumar नहीं है, यहाँ पर है तो ए, लेकिन ए का मतलब क्या होगा, same होगा, कि वो यह सोचता है, कि वो Kishore Kumar के समान है, तो ये क्या हुआ उसकी qualities याने जो qualities किशोर कुमार में है उसमें भी वही है तो हमने क्या देखा कि जो or या an indefinite article है इसका मतलब केवल एक नहीं होता ये sentence में अलग-अलग meaning देते हैं और वही important है जब आपको paragraph edit करना हो, correction करना हो तब आपको ये सारे meaning यदि पता होंगे तो आप वहाँ पर correct article को insert कर सकते हैं, edit कर सकते हैं अब इसको note करें इसके बाद में थोड़ा सा और indefinite article के बारे में जानते हैं ये और end के use को थोड़ा सा और आगे पढ़ते हैं, जब a या end का मतलब बराबर one हो, याने a मतलब one हो या end का भी one हो तो इनको interchange कर सकते हैं कैसे, I bought a pen या I bought one pen, same meaning है, लेकिन हर जगे ऐसा नहीं होता, a bird has got wings अब यहाँ पर यदि हम इस पर one लिख दें, तो इसका मतलब यह होगा कि केवल एक bird के ही पंक होते हैं, तो यहाँ पर क्या है यह और जो अ है, यह क्या meaning दे रहा है, any का sense दे रहा है, इसलिए हम यहाँ पर one नहीं लिख सकते हैं, आपको इसलिए पता होना चाहिए, कि indefinite article उस particular sentence में किस sense में use किया गया है, कुछ संख्यात्मक पद होते हैं, याने numerical expressions होते हैं, जैसे price है, rate है, ratio है, speed है, यह यह बताई जा रही है, तब भी or या end का use होता है, कैसे, she can type 40 words a minute, वो एक minute में 40 words को type कर सकती है, याने यहाँ पर speed की बात हो रही है, तो यहाँ पर क्या हुआ, और का use किया गया, oranges sale at 50 rupees a kilo, यहाँ पर price की बात हो रही है, तो यहाँ पर price के पहले जो indefinite article का use किया गया, तो यह तो थे indefinite article a या end के general use, जो की अकसार आप देखते हैं, अब इसके आगे, जो next वीडियो में, इनका advance use हम लोग पढ़ेंगे, जो कि आपके competitive exams में भी बहुत useful होगा, तो आप लोग इस वीडियो को बार-बार देखें, ताकि आपको जो indefinite article के simple uses हैं, लेकिन फिर भी interesting हैं, वो आपको समझ में आएं, आप उनका बहुत अच्छे से use करें, और उनको लिखने में, अपनी writing skills में भी use करें, तो next वीडियो त